Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हैं NIFTY 50 के बारे में। बहुत ही बड़ा फॉल दिया आज NIFTY 50 ने एंड मैंने कल भी आप लोगों को क्लियर कट बोला था ये चीज़ कि मार्केट अगर बाईस हज़ार तीन सौ के नीचे निकलेगा तो आपको एक बढ़िया ट्रेड मिलेगा। और आप देखो तो मार्केट जब बाईस हज़ार तीन सौ के नीचे निकला है तो वहाँ से कितना बड़ा फॉल मार्केट ने दिया। मार्केट ने 21,900 को टच किया है। ओवरऑल 500 पॉइंट का फॉल आया मार्केट में। मैंने आज अपने मेंबर्स को बहुत सारे ट्रेड दिए Nifty में और बताऊंगा कि अगर आप होल्ड करते ना उन ट्रेड्स को तो क्या से क्या बन सकता था। सबसे पहले प्रॉफिट देख लेते हैं भाई आज का। तो हमारे मेंबर्स का जो ओवरऑल प्रॉफिट का दिन रहा है, ठीक रहा है मेरे अकॉर्डिंग, बहुत बढ़िया नहीं रहा, बहुत बढ़िया रह सकता था, बताऊंगा क्यों। तेईस सौ सैंतालीस, एक हज़ार आठ सौ अस्सी, एक हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार एक सौ अट्ठाईस, ये कुछ ट्रेड है, इनके बारे में डिस्कशन करूंगा। ये Nifty का ट्रेड, ये BankNifty का ट्रेड, उसके बाद ये Nifty का ट्रेड सबसे बढ़िया ट्रेड था, ये बताऊंगा इसके बारे में। उसके बाद आठ हज़ार का प्रॉफिट, चार सौ साठ का प्रॉफिट, एक हज़ार दो सौ का प्रॉफिट, ये कुछ कुछ प्रॉफिट, चार हज़ार आठ सौ का प्रॉफिट, चार सौ बाईस का प्रॉफिट, बस इतना आज के दिन प्रॉफिट बनाए। आज हमारे मेंबर्स ने Nifty के ट्रेड को मिस किए और उस चक्कर में आज उनको भुगतना भी पड़ा, क्योंकि मार्केट इतना अच्छा था Nifty में, आप पूछो ही मत। मैंने आप लोग को बोला था 47,200 के नीचे पुट में जाने के लिए BankNifty में, वहां से जब मार्केट नीचे निकला तो आपको 150 पॉइंट के आसपास का 100-150 पॉइंट का मूव दिया। यहाँ देखो 47,200 से 47,040। अब सबसे पहले मैं दिखाऊंगा आपको पहली ट्रेड जो हमने अपने मेंबर्स को दी थी साढ़े दस बजे के आसपास। 22,400 का पुट था, 138 के ऊपर बाइंग थी। अब आप शॉक हो जाओगे देख के कि वो पुट कहाँ पर एट लास्ट रुका है जाके, या उसने हाई क्या बनाया है, वो एक बार हम देख लेते हैं। ठीक है, 22,400 का पुट, 22,400 का पुट, ठीक है, आपके सामने ही कर रहा हूं सब कुछ। Nifty fourteen of March, logic भी दूंगा, सब कुछ बताऊंगा कि हमने यहाँ पर क्यों ट्रेड दिया था या नहीं दिया था। अब देखो आप खुद आके आपकी फटी रह जाएंगी। 138 पे ट्रेड था और 138 से ये ट्रेड कहाँ पे 500 का हाई मारा है गाइस, 500 का हाई, जस्ट इमेजिन। एक मिनट दो मुझे, मैं इसको 5 मिनट के चार्ट पे कन्वर्ट करूं। वेट अ मिनट, NIFTY 50 के 5 मिनट का चार्ट, और अब मैं बताऊंगा आप लोगों को कि कहाँ पर मैंने दिया था ट्रेड। ठीक है, देखिए भाई सीधा सिंपल ट्रेड था, और ये बात मैंने कल भी आप लोगों से की थी डिस्कशन, ठीक है, कि हमारा मार्केट अगर बाईस या तीन सौ के लेवल निकालेगा तो बड़ा मूव देगा। तो अगर आप लोग नोटिस करोगे तो हमारे मेंबर्स अगर गलती से पहली ट्रेड में ही बैठे रहते, हमने ट्रेड कहाँ पे दी थी, ऑलमोस्ट 140 के आसपास। ये आज का पूरा दिन है, यहाँ से यहाँ तक 140 के आसपास, यानी कि 138 यहाँ पे ट्रेड हमने दी थी। ये था टाइम साढ़े दस, ट्रेड एक्टिव हुई ऑलमोस्ट 11 बजे के आसपास। तो अब आप देखो कि 140 का लेवल, 138 का लेवल जब निकला है, उसके बाद क्या मार्केट कभी नीचे आया? नहीं, मार्केट सीधा ऊपर की तरफ चलता चला गया। और अगर मैं 11 बजे की बात करूं मार्केट में साढ़े दस ग्यारह, तो हमने कुछ ट्रेड यहाँ पर दिया था और ये लेवल पर कहीं ट्रेड निकला था जाके, ठीक है। यहाँ से मार्केट एक बढ़िया फॉल देता है और ये थी हमारी फर्स्ट अपॉर्चुनिटी, ठीक है। ये पहला अपॉर्चुनिटी था। देखा कितना बड़ा ट्रेड बना, 140 से लेके 500, क्या कोई बनवा के देगा? अब देखो ये एक ट्रेड हो गया। अगेन मैंने Nifty में ट्रेड दिया है 22,100 का पुट, ये दिया है 2 बजे के आसपास, एंट्री अबव 150, 22,100। अब मैं वापस से आऊँगा, वापस से यहाँ पर इसको हटाऊंगा और 22,100 का पुट लगाऊंगा, ठीक है, 22,100 का पुट। इंपॉर्टेंट ये है कि आप क्या होल्ड कर सकते हो, आपकी कैपेसिटी क्या है, पैसा बड़ा तभी बनेगा। अब देखो हमने ट्रेड दी है 2 बजे के अराउंड, क्या था प्राइस 150 रुपये के अराउंड। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हमारा हाई 205 के आसपास आई थिंक लगा था इसमें, जहाँ तक मुझे याद है। तो 150 कहीं यहाँ पर है, ठीक है, और 205 यहाँ पर है, यानी कि वापस से 50 प्लस पॉइंट, वो भी 2 बजे के बाद। ये, ये यहाँ कहीं पे हमने ट्रेड प्लान किया इस एरिया में, ठीक है। बिल्कुल सिंपल तरीके से बड़े दो ट्रेड बने। इससे पहले मॉर्निंग टाइम में भी 9 बजे के आसपास भी मैंने अपने मेंबर्स को, अ, अ, इंडेक्स पर बताया था कि कहाँ पर ट्रेड प्लान कर सकते हैं। लेकिन पॉइंट वही है कि नए लोग हैं, कभी डरते हैं कभी नहीं डरते हैं, कभी लेते हैं तो जल्दी निकल जाते हैं, तो उस चक्कर में ना होल्ड करना नहीं आता इन लोगों को। कितना भी बोलो होल्ड करने के लिए, बट उनको डर लगता है। और इस मार्केट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि हम लॉस को होल्ड करते हैं और प्रॉफिट को होल्ड ही नहीं करते। तो आप भैया डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लो, आपको कल धमाकेदार वापस स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। अब मार्केट में तो बड़ा फॉल आ चुका है, 15 मिनट के चार्ट पे जाएंगे, मार्केट के नेक्स्ट सपोर्ट एरिया क्या है ज़रा देख लेते हैं भाई। हमने बात की थी 22,200 तक जाने की, मार्केट ने तो धड़ाम से गिर चुका है भैया। अब देखो ये अपने मोस्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट के आसपास आ रहा है। अगर इसको यहाँ सपोर्ट नहीं मिलता है कल के दिन, मेरे हिसाब से मिलना चाहिए, बट अगर नहीं मिलता है तो बड़ी फॉल और आ सकती है। लास्ट के कुछ मिनट में आप देख सकते हो पुल बैक आया है। तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट कौन से लेवल हैं डाउन साइड के लिए? हमारे लिए इम्पोर्टेंट है 21,920 का लेवल, 21,900 का लेवल। हमने कल भी आप लोगों को यही चीज़ बोली थी जब मार्केट हमारा चला था कि बाईस हज़ार तीन सौ का एक बहुत ही क्रूशियल लेवल रहेगा, उसके नीचे बढ़िया फॉल मिलेगा और वैसा ही हमको देखने को भी मिला। समझ रहे हो मेरी बात कि मैं बोल क्या रहा हूँ आप लोगों को? ठीक है, आई होप समझ गए हो। समझ गए हो तो हम अपसाइड की प्लानिंग कब करेंगे? अपसाइड की प्लानिंग में भाई लगेगा वक्त। क्यों लगेगा वक्त? क्योंकि मार्केट ने किया है बहुत बड़ा वाला फॉल। अब यहाँ से अगर मैं फिब रिट्रेसमेंट डालूँ तो इसमें 50% का एरिया आ रहा है बाईस हज़ार एक सौ बहत्तर के आसपास, लेकिन हम इससे पहले भी प्लान कर सकते हैं। अगर हमको कुछ प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा तो हम कहाँ पर प्लान कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। कॉल साइड के लिए फिब रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग बाईस हज़ार एक सौ बहत्तर, एक सौ अस्सी के अराउंड आपको प्लान करना है इस एरिया में। बट मेरे अकॉर्डिंग मैं इसके ऊपर भी प्लान करवा सकता हूँ बाईस हज़ार एक सौ बीस के ऊपर। मार्केट यहाँ से अगर मार्केट ऐसा ओपन होता है ना वो और ऊपर चलेगा तो फिर यहाँ पर एक बढ़िया हमको ट्रेड प्लान करने का मौका मिलेगा। अगर मार्केट इस एरिया में ओपन होता है तो हमको नीचे डाउन साइड के लिए बढ़िया पुट साइड में प्लान करने का मौका मिलेगा डे लो निकलने के बाद। तो उसके लिए हम कल करेंगे प्लान। आपको क्या करना है भाई, आपका काम है सीखने का, समझने का और सही लोगों के साथ जुड़े रहने का। अगर आप सही लोगों से जुड़े रहोगे पैसा बनाते रहोगे। हमारे मेंबर्स पैसा बना रहे हैं, चाहे कम बना रहे हैं, क्योंकि उनका पुराना बर्डन काफ़ी है, मार्केट में बहुत लॉस कर करके मेरे पास आए हुए हैं, जिस चक्कर में उनके अंदर बहुत ज़्यादा डर भरा हुआ है। तो धीरे धीरे सीखेंगे। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर आपको करके दे दूंगा। इंपॉर्टेंट इज वीडियो को लाइक करो भाई, छोटा चैनल है, थोड़ा सपोर्ट करोगे तभी ये बड़ा बन पाएगा। Thank you so much.